फ्रेश दूध और सब्जी के लिए अब घंटों इंतजार नहीं। बिग ब्लिस पर ऑर्डर करें और 10 मिनट में पाएँ अपने घर फ्रेश दूध और सब्जी। तुरंत डाउनलोड करें बिग ब्लिस ऐप, खुशियों की अपनी दुकान।
नमस्कार। इस कारोबारी सप्ताह में मेजर नॉन agri कमोडिटीज़ यानी प्रेशियस मेटल्स, base metals और एनर्जी कॉम्प्लेक्स में क्या रुझान देखने मिलेगा, इसकी चर्चा करते हैं। शुरुआत gold और silver से करते हैं। हमने देखा है कि gold में ज़बरदस्त तेज़ी आते हुए दिखी है और काफ़ी महीनों के बाद पचास हज़ार का जो आंकड़ा है वो पार होते हुए दिखा और उसके ऊपर क्लोज भी होते हुए दिखा है डोमेस्टिक मार्केट्स एम पर। वहीं अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार में उन्नीस सौ डॉलर का जो स्तर है वो छूने में कामयाब हुआ है लगभग छः से सात महीनों के बाद। तो जो हमने पिछले हफ्तों में चर्चा की थी तेज़ी की और जो लक्ष्य दिए थे 1900 से 1910 डॉलर के, वो हासिल होते हुए दिखे हैं। इसके पीछे फंडामेंटल कारण भी हैं कि जो रशिया और यूक्रेन के बीच तनाव जारी है। हालांकि अभी तक कोई ग्राउंड पे मेजर एक्शन नहीं हुआ है दोनों देशों के बीच में, लेकिन जो एक तनाव है वो बरकरार है और यही एक चीज़ है जो gold को फ़िलहाल एक सेफ हेवन की तरह, एक प्रोटेक्शन के हेज की तरह ऊपर की तरफ सपोर्ट कर पा रही हैं और जो निवेशक हैं वो निचले स्तरों पे इसमें बाइंग कर रहे हैं क्योंकि उठापटक जारी है। हमने देखा था कि इसके पहले भी पचास हज़ार तीन सौ से लगभग forty nine thousand two fifty तक का एक बड़ा फॉल आया था और वहाँ से दोबारा हमने पचास हज़ार तीन सौ तक प्राइजेस को जाते हुए देखा है। तो बड़ी चॉपीनेस या बड़ी उठापटक देखी गई है, लेकिन जो अंडरलाइंग एक टेंशन है वो कहीं ना कहीं निचले स्तरों पे प्राइजेस को सपोर्ट कर पा रही हैं और इसका ज़्यादा फ़ायदा हमने gold में आते हुए देखा है silver के बजाय। silver में भी हमने देखा कि निचले स्तरों के आसपास यानी तिरसठ हज़ार या बासठ हज़ार पाँच सौ के करीब बाइंग देखी गई है, लेकिन जो परसेंटेज गेन्स है वो हमने gold में ज़्यादा आते हुए देखे हैं। gold में पिछले हफ्ते लगभग दो फ़ीसदी की जो तेज़ी के साथ बंद दिया है, वहीं पर चांदी ने भी दो फ़ीसदी के साथ दिया है, लेकिन एब्सोल्यूट परसेंटेज गेन्स जो या एब्सोल्यूट गेन्स देखे जाते हैं वो gold में हमने ज़्यादा देखे हैं और आगे भी यही जारी रहेगा ऐसा लगता है, क्योंकि जो gold silver ratio होता है जो अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार में ट्रेड होता है वो हमने देखा है कि अस्सी के करीब पहुंच चुका है, यानी gold के फेवर में फ़िलहाल वो रेशियो है और आने वाले कुछ हफ्तों तक ऐसा रहने की उम्मीद है।
तो अगर गोल्ड के शॉर्ट टर्म मीडियम टर्म की बात करें तो 1900 से 1910 डॉलर का तो लक्ष्य हासिल हो चुका है। अब ऐसा पॉसिबल है कि हम 1870 से 1865 डॉलर तक एक छोटा करेक्शन देखें, यानी भारतीय बाज़ारों में हो सकता है हम 49,600 से 49,500 तक एक करेक्शन देखें और उसके बाद दोबारा रैली आ सकती है जहां पर दाम जो है वो इक्यावन हज़ार से इक्यावन हज़ार दो सौ तक जा सकते हैं, यानी डॉलर टर्म्स में लगभग 1940 डॉलर तक का अगला एक लक्ष्य लेके चला जा सकता है। वहीं चांदी में भी बासठ हज़ार से तिरसठ हज़ार के बीच एक अच्छा सपोर्ट जोन बन चुका है और ऐसा लगता है कि उस रीजन में दोबारा देखने मिले तो अपसाइड में पैंसठ हज़ार पाँच सौ से छियासठ हज़ार के लक्ष्य के लिए बाइंग जो है वो की जा सकती है, लेकिन दोनों में प्रेफर्ड जो रहेगा एज ऑफ now वो गोल्ड होगा। वहीं पर एनर्जी कॉम्प्लेक्स में भी काफ़ी उठापटक देखी गई, जहां पर पिछले हफ्ते हमने 6800 तक दाम को फिसलते हुए देखा, उसके बाद दोबारा 7100 तक गए थे। इस हफ्ते हमने देखा कि लगभग 6550 तक के स्तर भी देखे गए, हालांकि जो हफ्ते का क्लोजिंग है वो 6700 के करीब आया है एमसीएक्स पर। वहीं अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार में भी हमने देखा कि 90 डॉलर के ऊपर की ही क्लोजिंग दी गई है, जहां पर डब्ल्यूटीआई तक का सवाल है। और आ, क्योंकि आ, जो अंडरलाइंग टेंशन्स है वो अभी भी मौजूद हैं और रशिया जो है वो कच्चे तेल का दूसरा सबसे बड़ा सप्लायर है, तो अगर you know ground पे कोई रियलिटी होती है या कोई छोटा भी अटैक हो जाता है तो कच्चा तेल जो है वो दोबारा रैली करेगा, ऐसी एक पॉसिबिलिटी है। तो इसलिए निचले स्तरों पे, क्योंकि करेक्शन भी काफ़ी अच्छी खासी हो गई है, हमने 7150 से 6550 तक का एक फॉल देखा है, लगभग आठ फ़ीसदी का एक फॉल देखा है। तो इसके बाद ऐसा लगता है कि दोबारा जो सेटअप है वो तेज़ी की तरफ बनेगा और हम दोबारा 7100 तक के लक्ष्य आने वाले एक से दो हफ्तों में आते हुए देखेंगे। तो इस इस हिसाब से जो भी डिप आती है वहाँ पर बाइंग की जा सकती है। मेजर सपोर्ट 6550 और 6400 के करीब हैं, तो यहाँ पर अगर डिप मिले तो बाइंग की पोजीशन बनाई जा सकती है। इमीडिएट तौर पर छः नौ सौ पचास और उसके बाद 7150 का जो रिसेंट हाई है वो हासिल होने की उम्मीद बनी हुई है। वहीं पर नेचुरल गैस में हमने काफ़ी उठापटक देखी, जहां पर दो सौ पचानवे से लगभग 360 तक की रैली देखी गई और उसके बाद फिर से 328 के लोज देखे गए। क्लोजिंग 341 से 338 के बीच आई है। ऐसा लगता है कि आने वाले हफ्ते में दोबारा तेज़ी की आशंका हो सकती है, जहां पर 355 से 360 के स्तर दोबारा देखे जा सकते हैं। लेकिन ये इमीडिएट तौर पर एक तेज़ी दिखाई दे रही है। अगर 360 का दायरा नहीं निकाल पाता तो दोबारा हमें वहाँ से करेक्शन देखने मिलेगी, लेकिन आने वाले हफ्ते के दो से तीन सेशन में तेज़ी की उम्मीद बनी हुई है। 325 से 330 के बीच में एक इमीडिएट सपोर्ट है, जब तक ये सपोर्ट होल्ड कर रहा है तब तक बाइंग की एक पॉसिबिलिटी बन रही है। वहीं पर base metals में दायरे का कारोबार देखा गया।
इसके पिछले हफ्तों में हमने देखा था कि कॉपर 790 से लगभग 760 तक के लेवल तक फिसलता हुआ देखा था और वहीं पर हमने बाकी base metals में एल्यूमिनियम को भी दो सौ छियासठ के स्तरों से 250 तक के स्तर तक आते हुए देखा था। इस हफ्ते में एक शॉर्ट कवरिंग देखी गई जहां पर सात सौ साठ से लगभग कॉपर सात सौ इकहत्तर से बहत्तर तक देखा था। इनफैक्ट सात सौ छिहत्तर तक भी लेवल देखे गए थे, जिसके बाद जो क्लोजिंग आई वो सात सौ बासठ की आई। शॉर्ट टर्म बेसिस ऐसा लगता है कि एक ऊपरी स्तरों पे दबाव बना हुआ है, यानी रैलीज तो आएगी लेकिन शॉर्ट टर्म में अपसाइड जो होगा वो लिमिटेड होगा और जो जो शॉर्ट टर्म डायरेक्शन है वो नीचे की तरफ होने की उम्मीद है, जहां पर 755 से सात सौ बावन तक के भी लेवल कॉपर में टेस्ट हो सकते हैं। वहीं पर एल्यूमिनियम में दो सौ छियासठ का एक अच्छा रेजिस्टेंस है जो पिछला हाई था, इसलिए ऊपरी स्तरों पे हो सकता है प्राइस नहीं टिक पाए ज़्यादा और हम 255 तक के स्तर दोबारा देखें। वहीं पर हमने जिंक में भी 302 तक प्राइजेस को जाते हुए देखा, लेकिन जो क्लोजिंग थी वो दो सौ छियानवे के करीब आई है। तो ये जो करेक्शन है वो इनिशियल तौर पे दो सौ इक्यावन से दो सौ बावन तक जा सकती है, हालांकि डाउनसाइड भी यहाँ पर लिमिटेड होने की उम्मीद है। वहीं पर निकल भी हम देख रहे हैं कि 1820 से 1830 के लेवल पार करने में दिक्कत हो रही है, तो इसके ऊपर फ़िलहाल जाने की उम्मीद कम है और हो सकता है हमें करेक्शन 1750 से 1755 तक आते हुए देखें। तो इसलिए पूरे बेस मेटल पैक में शुरुआती दौर में अगले हफ्ते के एक करेक्शन आने की उम्मीद दिखाई दे रही है, यानी उछाल पे बिकवाली करके चला जा सकता है। लेकिन ये ज़रूर कहूँगा कि डाउनसाइड भी जो होगा वो लिमिटेड होने की उम्मीद है, क्योंकि यहाँ पर भी जियोपॉलिटिक्स का जो एक इम्पैक्ट है वो आ सकता है। अगर ग्राउंड पे कोई वॉर जैसी सिचुएशन आ जाती है तो एल्यूमिनियम और निकल में सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट होगा बाइंग साइड में, क्योंकि रशिया यहाँ पर भी एक बड़ा सप्लायर है और दोनों की जो सप्लाई है उसमें कटौती होने की उम्मीद होगी अगर आ, कोई वॉर जैसी सिचुएशन डेवलप हो जाती है तो। तो इसलिए जो भी एक ट्रेड लिया जाए वो स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ लिया जाए तो बेहतर रहेगा और निचले स्तरों पे दोबारा बाइंग की पोजीशन बनाने को देखा जा सकता है इन base metals में। तो ये था एक जायज़ा कि आने वाले कुछ सेशंस में क्या रुझान रहेगा। धन्यवाद।
चाहे कपड़े हो, ग्रोसरीज हो, दवाइयाँ हो या हो कोई भी घर का अन्य सामान और आपको चाहिए हो इंस्टेंट डिलीवरी, अभी डाउनलोड करिए Bigbliss app. Bigbliss app पहुंचाएगा सारा सामान 10 मिनट में। बिग ब्लिस ऐप है खुशियों की अपनी दुकान।